Hello everyone, welcome to Magnet Brains आज हम पढ़ेंगे about pollution of air and water ये class 8 science का topic है तो इसमें हम पढ़ेंगे आज about air, pollution and water pollution तो इस video में friends हम पढ़ेंगे about air pollution तो सबसे पहले तो air का composition क्या होता है? यानि air में कौन-कौन सी gases होती है? हम सबको पता है air में बहुत सारी gases होती है तो air में कौन-कौन सी gases होती है? क्या आपको इसका जवाब पता है? देखें, ये हम इस pie chart के through समझेंगे ये जो maximum blue हिस्सा आपको दिख रहा है ये है हमारी nitrogen gas और बाकी का जो ये आपको एक दूसरा हिस्सा दिख रहा है इस इस oxygen और ये जो है इसमें other gases आती है जैसे की carbon dioxide, water, vapor, argon and other gases तो हमारा maximum जो 78% है वो nitrogen है 21% oxygen है और बाकी 1% में other gases आती है So this is the composition of air actually, जो naturally होता है atmosphere में But अगर इसमें हम कुछ contamination कर दे यानि हम अगर इसमें कुछ और gases आजाए हमारी activities की वज़े से जो की harmful भी हो तो इसी को ही air pollution कहा जाता है यानि air pollution क्या होता है कि जो air की composition उसका disturb होना उसमें और gases जैसे कि अगर मैं बात करूँ जब हम बात करते हैं जब हम गाड़ी चलाते हैं उसकी तो गाड़ी से जो few निकलता है smoke निकलता है जो दुआ निकलता है उसके में बहुत सारी poisonous gases होती है जैसे कि carbon dioxide, nitrogen dioxide, sulfur dioxide तो यह जो सारे gases है यह सपोस्ज यहाँ पर carbon dioxide का percentage है कुछ अब अगर human activities की वज़े से carbon dioxide निकलेगी तो carbon dioxide का percentage तो बढ़ जाएगा यानि कि जो natural percentage है atmosphere का वो disturb हो जाएगा जो gases का percentage है तो इसी का ही किसी भी gas का जो harmful हो उसका percentage का बढ़ जाना ही क्या कहलाता है pollution, air pollution तो air pollution gases के द्वारा cause होता है तो जो आपकी automobile exhaust है जिससे कि nitrogen की oxides, sulfur की oxides निकलती है वो क्या करती है वो air को contaminate कर देती है यानि उससे pollute कर देती है और इसलिए हम उन substances को बोलते है pollutants और इस process को हम बोलते है air pollution So, हमको पता है कि oxygen कितनी होती है और nitrogen कितनी होती है तो oxygen और nitrogen का percentage पता है हमें उसके अलावा जो gases होती है वो भी हमें पता है air pollution क्या होता है जब यह unwanted gases जो है air में आ जाए उसी को हम क्या बोलते है air pollution तो क्या यह air pollution हमारे लिए useful होगा कि harmful of course यह हमारे लिए harmful होता है इसलिए हम बोले है unwanted substances तो यह air pollution जो है living और non-living दोनों ही चीजों के रिए harmful होता है क्यों? क्योंकि human beings में यह respiratory problems cause करेगा अगर मैं poisonous air को inhale करूँगी तो वो मुझे respiratory problems cause करेगा, lungs को damage cause करेगा और वही में अगर बात करूँ ताज मेहल की तो हमें पता है ताज मेहल जो है वो उसका जो white marble है वो खराब होता जा रहा है due to acid rain तो यह जो gases है जो acid rain में result कर रही है वो non living thing याने की monuments को भी खराब कर रही है so I hope this is clear to you तो अब हम आगे और detail में पढ़ेंगे about air pollution and its causes तो हमें पता है pollution जो cause करेगा उसको हम pollutants बोलेंगे तो air pollution जो cause करेगा उसको हम air pollutants बोलेंगे तो क्या causes है जैसे कि आप यहाँ देख सकते है यह factory इसमें से बहुत सारा smoke निकल रहा है तो smoke के साथ साथ यहाँ पे कुछ dust particles भी निकल रहे है तो smoke तो gas का form है उसमें बट कुछ particles है तो उसको हम particulate matter भी बोल देते हैं तो यह जो air में जा रहा है नहीं केवल poisonous gases जा रही है बट उसके साथ कुछ और particles solid particles भी जा रहे हैं जो कि air में suspended रहेंगे याने air में present रहेंगे तो क्या करेंगे air की quality को खराब कर देंगे और इसी को हम क्या बोलते है air pollution तो यह air pollution के क्या-क्या causes और होते हैं यह देखते हैं तो एक तो हमने आपको factories बता दिया यह तो एक man-made cause हुआ एक automobiles exhaust उसमें से जो दुआ निकलता है वो भी air को क्या करता है पल्यूट करता है तो यह हमने पढ़ लिए कुछ man-made causes बट अगर मैं natural causes की बात करूँ वॉल्कैनों जब erupt करते हैं वॉल्कैनों जहां भी निकलती है वहां भी बहुत सारे दुए होते हैं तो वॉल्कैनिक eruptions से भी क्या हो रहा है भले वो natural है बट वॉल्कैनिक eruptions भी क्या कर रही है अपने आसपास की air को कंटामिनेट या फिर पल्यूट कर रही है तो जो हमारी वॉल्कैनिक eruptions है अगर मैं बात करूँ फॉरस्ट में आग अपने आप लग जाती है तो सुखे पत्तों में जब आग अपने आप लग जाएगी तो क्या अससे धुआ नहीं निकलेगा आश्रस प्रेडियूस होंगी तो यह जो धुआ है यह अगें एर प्लूशन है बट इस नाच्रल सो फॉरस्ट फायर और वॉल्कैनिक eruptions रहे वो नाच्रल है वो मैंनमेड अक्टिविटी से नहीं हो रहा है बट वहीकल्स एग्जॉस्ट फैक्ट्री पार प्लांट्स वहीकल्स बर्निंग ओफ फ्यूल्स यह सब मैंनमेड कॉज़े तो जो है अगर हम इने इन्हेल कर ले तो हमारे उपपर इनका बहुत जादा प्रभाव होता है जैसे कि अगर मैं बात करूँ मुझे पता है कि मेरी बॉड़ी के लिए ऑक्सिजन गास बहुत ज़रूरी है और ऑक्सिजन को मेरी बॉड़ी में कैड़ी करता है हीमोग्लोबिन अगर मैं कार्बन मोनो ऑक्साइड इन्हेल कर लूँ तो वो क्या करता है वो हीमोग्लोबिन के साथ कंबाइन हो जाता है और अब हीमोग्लोबिन ऑक्सिजन की बजाए कार्बन मोनो ऑक्साइड को पूरी बॉड़ी में ले जाएगी तो वो जो है मेरी बॉड़ी के लिए harmful हो सकता है, it may even lead to death, तो आई अब हम और causes पढ़ते हैं, अगर मैं बात करूँ, smog, smog क्या होता है, जैसे कि word ही बता रहा है, smog is nothing but smoke plus fog, तो हम इस word से ही समझ सकते हैं, कि it is nothing but smoke plus fog, तब ही उसको हमने जोड करके smog बनाए, तो जब आपने देखा होगा, बहुत ही cold day पे जब fog होता है, और जो हमारी automobiles उनसे बहुत जादा धुआ निकलता है, जिसको हम smoke बोलते हैं, तो जब वो smoke fog के साथ कमाइन हो जाए तो हम smoke बोलते हैं, और वो visibility को बहुत ही जादा reduce कर देता है, तो fog का होना भी visibility को reduce करता है, बट smog का होना visibility को और भी जादा reduce कर देता है, तो this is because of air pollution, अगर हम बात करें इसके अलावा के examples की, तो हमें पता है, petroleum जो है, जब बनाया जाता है, जब extract किया जाता है petroleum, तो उस process में बहुत सारे industries, जो है, वो employed होते हैं, और उनी को हम petroleum refineries बोलते हैं, तो उनके function में भी बहुत सारी उनकी functioning के दौरान, poisonous gases, atmosphere में release होती है, जो की cause करती है air pollution, तो जिसके आप याँ देख सकते हैं, इस automobile से बहुत जादा धुआ निकल रहा है, ये भी एक major cause है, आपके air pollution का, यहाँ अगर मै pollute हो रही है, so these are the causes of air pollution, again, अगर हम बात करें chloro-fluorocarbons की, तो यह होते क्या है, जो आपके refrigerators होते हैं, ACs होते हैं, यह release करते हैं chloro-fluorocarbons, यानि कि यह ऐसे compounds हैं, जिसमें carbon के साथ chlorine और fluorine जुड़े होते हैं, atoms के form में, तो वो जो chloro-fluorocarbons होते हैं, पता है वो क्या करते ह वो जब release होते हैं, वो जब atmosphere में rise करते हैं, तो ozone layer तक पहुँच जाते हैं, और ozone layer हम सबको पता है, हमें sun की harmful radiation से बचाती है, तो यह chloro-fluorocarbons पता है, क्या करते हैं, इस ozone layer को ही deplete कर देते हैं, इसमें holes कर देते हैं, तो इन holes की वज़े से जो sun की harmful radiation है, वो हम तक पहुच ज हैं, तो chloro-fluorocarbons क्या करते हैं, they damage the ozone layer, तो यह जो सारे points आए हूँप, आपको समझ में आ गए होंगे, कि कैसे smog की वज़े से और in particulate matter की वज़े से visibility भी impact होती है, और यह सारी जो चीज़े हैं, यह air pollution के तरफ ही हमें इशारा करते हैं, और हमें बताती कि air pollution क्या होता है, और क्या उसके causes होते हैं, तो अब हम एक special case study करेंगे ताज महल के बारे में, तो ताज महल यह देखिए, before and after, जब शाह जहाने ताज महल बनाया था, तो वो ऐसा था, white color, अब देखिए, वो greyish, yellowish color का हो गया है, तो ऐसा क्यों हुआ, ऐसा इसलिए हुआ, क्योंकि यह हो रहा है, acid rain की वज़े से, जो हमारी बहुत सारे automobiles या factories रिलीस करती है, वो होती है, SO2 gas और NO2 gas, majorly, तो जब यह SO2 gas water के साथ combine करती है, तो यह H2SO3, याने की sulfurous acid बना लेती है, और यह acid, जो है, यह जब clouds में, यह वाले water droplets combine करते हो, और फिर precipitation होता है, तो जो water आता है, जो rain आती है, उसको हम acid rain बोलते है, और acid rain क्या करती है, marble को खराब कर देती है, करोड कर देती है, इसलिए आप देख सकते है, कि यह present picture है, ताज महल की, so this is due to acid rain, so यह जो pollutants है, यह इसके color को खराब कर रहे है, क्यों, और यह कौन से है, हम बता चुके है, SO2 और NO2, तो यह क्यों हो रहा है, क्योंकि यह sulfuric acid और nitric acid बना लेते हैं, और यह acid जब नीचे आती है, तो यह soil को भी acidic बनाती है, और इस marble के साथ react करती है, तो इसको हम क्या बोलते है, acid rain, और यह जो marble है, यहाँ से यहाँ पहुँच गया, तो यह जो इसका change हुआ है, color, इसको हम बो cause है, acid rain, तो I hope आपको समझ में आगए है, जो various gases है, यह water, जो atmosphere में है, उसके साथ combine करके acids बना लेती है, और इसी rain को हम acid rain बोलते हैं, और यह Taj Mahal और दूसरे monuments को करोड याने के खराब कर देता है, तो I hope यह आपको clear है, greenhouse effect, तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर हमने यह देखा sun की heat अंदर आ रही है, और यहाँ पर यह पूरा इस house को heat अप कर रही है, sun की radiation, पर अगर मैं बात करूँ, जब यह बाहर जाना चारी है, तो यह बाहर नहीं जा पा रही है, यानि कि sun की radiations को इस greenhouse ने trap कर लिया, so greenhouse effect is nothing but the trapping of radiations of sun, by the gases present here, तो यह greenhouse concept यह कहां से आया ना, colder regions में, यानि कि जो ऐसे regions जब बहुत ठंड पढ़ती है, वहां कि जो plants हैं वो grow easily नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उन्हें proper sunlight और warmth नहीं मिलती है, तो उनको green house में रखा जाता है, green house का यह property होता है कि वो sun की radiation को आने तो देता है, बढ़ जाने नहीं देता, तो अगर sun की radiations अंदर आ गई, तो सारे plants को warmth और sunlight मिल गई, बढ़ यह radiations वापस जा ही नहीं पाने हैं, तो plants को एक sufficient, एक अच्छा optimum environment मिल गया है for their growth, तो this is the concept of green house effect, अब यह हमारे साथ कैसे work करता है, जो earth में atmosphere, which is a layer of, a blanket of gases, उस सारी gases में कुछ gases ऐसी होती है, जो sun की radiation को trap कर लेती है, याने आने तो देती हैं, बढ़ वापस re-radiate नहीं होने देती है, ट्राप कर लेती है, तो वो gases होती है, green house gases, और इस जो trapping वाले process को हम बोलते हैं, green house effect, तो आई अब हम देखते हैं कुछ examples, green house gases का, तो अगर मैं बात करूँ, sun की जो warmth है, उसको trap करना, जो है, वो green house gas का का काम होता है, तो एक green house gas हो गई, CO2, और CO2 के अलावा, जो green house gases, methane, nitrous oxide, water vapor, तो यह हमारी mainly green house gases है, और यह क्या करती है, sun की radiations को trap कर लेती है, इन सम्में से जो major है, वो है CO2, क्यों, क्योंकि CO2 का जो percentage है, atmosphere में वो बढ़ता जा रहा है, क्यों, क्योंकि हम plants कट करें, plants ही तो absorb करते हैं, plants तो require करते हैं carbon dioxide to make their food for photosynthesis, पट हम तो deforestation कर रहे हैं, plants को कट कर रहे हैं, उसके अलावा, हम factories में जब हम work करें, तो भी carbon dioxide release हो रही है, हम combustion करें, तो भी carbon dioxide release हो रही है, कोई उसे जो है, absorb करने के लिए नहीं है, इसलिए carbon dioxide बढ़ गई, atmosphere में जैसे ही carbon dioxide का percentage बढ़ा, और वो एक greenhouse gas है, तो क्या होगा, वो sun की warmth को trap कर लेगी, जिसकी की वज़े से, जो है, पूरे अर्थ का temperature दीरे-दीरे बढ़ना start हो जाएगा, और इसी को हम कहते है, greenhouse effect, पर यह जो temperature बढ़ा, उसकी वज़े से, जो होगा, वो क्या होगा, polar ice melt होनी start हो जाएगी, क्योंकि temperature बढ़ गया, तो यह average increase, जो पूरे अर्थ के temperature का हुआ, उसको हम बोलते है, global warming, और global warming क्यों होती है, greenhouse gases की वज़े से, क्योंकि वो ही sun की light को, energy को trap कर लेते हैं, जिसकी वज़े से temperature बढ़ जाता है, तो I hope यह आपको समझ में आ गया है कि कैसे CO2 का, जो है percentage बढ़ ला है, deforestation से और human activities से, So I hope this is clear to you. अब सबसे important चीज़ है कि हम कर क्या सकते हैं, तो अगर मैं बात करूँ डेली की case study की, तो डेली में ऐसा हुआ था कि बहुत जादा pollution का level बढ़ता ही जा रहा था, बढ़ता ही जा रहा था, तो पेट्रोल और डीजल के rates बढ़ा दिये, फिर पेट्रोल और डीजल का usage लिमिट कर दिया गया, बट इन सबसे भी कुछ फाइदा नहीं हुआ, सबसे जादा फाइदा हुआ, जिस चीज़ से वो है use of cleaner fuel, clean fuel के मैं दो examples बता सकते हूँ आप लोगों को, LPG और CNG, LPG का full form आप सबको पता है, प्लीज, tell me the full form of LPG, it is liquefied petroleum gas and CNG compressed natural gas, तो हमने देखा होगा, CNG के cylinders कुछ गाड़ी में रखे होते हैं, तो CNG और LPG clean fuels हैं, यानि कि उनकी burning से बहुत जादा poisonous gases release नहीं होती है, इसलिए उनको prefer किया गया Delhi में और उसकी वज़े से उसका pollution level थोड़ा कम हो गया, उसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, लोगों में awareness create कर सकते हैं, कि कम से कम air pollution हो, आपकी गाड़ियों को regular maintenance दिया जाए, engine proper हो, ताकि धुआ न निकले, हम देखते हैं, जब हम सारक पे जाते हैं, कुछ गाड़ियों में से काला धुआ निकलता है, विकाज उनका engine जो है, प्रॉपर्ली वोर्क नहीं कर रहा है, और उसको जो है, जो है maintenance की requirement है, तो आपने देखा होगा, कि प्यूसी की वैन्स रहती हैं, तो दे, आपका जो ऑटो मोबाइल है, उससे जो गास निकल रहे हैं, वो प्यूसी कम से कम कॉस करें, ये प्यूसी जो है वैन्स है, उनका टार्गिट होता है, अगे अगर मैं आपसे बोलू, हमें अच्छे फ्यूल्स लेने चाहिए, कौन से फ्यूल्स, solar energy का use करे, wind energy का use करे ये जो है, ये alternate तरीके हैं जिनको के हम use कर सकते हैं ताकि हमें fossil fuels ना use करना हो और इसके अलावा भी हमें पता है कि carbon dioxide का जो है percentage अकर जादा होगा तो global warming होगी और हमें ये भी पता है carbon dioxide को कौन absorb करता है green plants, तो हमें plants जो है उनको grow करना चाहिए जैसे कि आप या इस picture में देख सकते हैं ये जो बहुत सारे बच्चे हैं ये जो है plant कर रहे हैं कुछ यहां पर पौधा लगा रहे हैं और इसी को हम बोलते है वन मोहत सब यान एक ऐसा दिन जब सब वनो के लिए काम करेंगे याने की नए नए पेड उगाएंगे तो इससे क्या होगा हम एर पल्यूशन को काफी हग तक मिनिमाइज कर सकते हैं तो आप ये मैजर्स आपको समझ में आ गए है और एर पल्यूशन क्या होता है ये आपको clear है हमारी नेक्स्ट विडियो में हम वाटर पल्यूशन के बार में पढ़ेंगे तिल देन थैंक यू हेलो एव्रीवान वेलकम तो मागने ब्रेंज आज हम पढ़ेंगे अबाउट पल्यूशन आफ एर और वाटर तो इसकी प्रिविएस विडियो में हमने पढ़ा था अबाउट एर पल्यूशन और आज की विडियो में हम पढ़ेंगे अबाउट वाटर पल्यूशन तो फ्रेंज इससे पहले मैं आपको ये बता दू कि क्या आप अपने presently class 10th board में 100 और 100 marks लाना चाहते हैं क्या आप अच्छा percentage score करना चाहते हैं तो आप अपने percentage को 10 से 15% तक increase करना अगर चाहते हैं तो इसके लिए Magnet Brains की team ने बहुत ही मेहनत करके curriculum design किया है आप इस curriculum का use कर सकते हैं इसे हम Magnet Brains Plus बोलते हैं इसको अगर आप खरीद ले तो आप जादा से जादा जो है notes कम से कम टाइम में अच्छे से अच्छे teachers से पा सकते हैं तो जरूर इसका details जो है details जो है आप अपिशल website Magnetbrains.com पर जाकर जरूर विजट करें तो आई अब हम water pollution के बार में पढ़ते हैं So what is water pollution? Water का contaminate होना याने water में कुछ unwanted चीज़ों का आजाना ही water pollution कहलाता है और यह जो unwanted चीज़े है एनी को हम water pollutants पोलते हैं तो water pollution एक मुद्दा क्यों है? क्योंकि पानी की कमी है अगर पानी की कमी नहीं होती तो पानी अगर कंटामिनेट भी हो रहा होता बट हमारे ही उसके लिए अवेलेबल होता तो हमें कोई problem नहीं होती बट हमें पता है बहुत जादा population जिसे कि हम overpopulation कहते हैं इसकी वज़े से जो है हो क्या रहा है? बहुत ही कमी पड़ रही है water की इसलिए अब हम water को pollute करना अफॉर्ट नहीं कर सकते हैं हमें जादा से जादा पानी चाहिए ताकि सब लोगों की नीच साटिस्फाय हो जाए तो water pollution को हमें minimize करना होगा जाने कि यह जो unwanted waste है जैसे कि हम कहते है sand, silt, clay, human faces, polythene, other materials यह सब हम अगर water में डालते हैं तो हम यह unwanted चीज़े ही water में डाल रहे हैं और water की quality उसकी वज़े से खराब हो रही है So this is known as water pollution So I hope आपको यह समयच में आगया कि water कैसे pollute होता है और जो substances उसे pollute करते हैं हम उसे water pollutants कहते हैं जैसे कि आप यह एक picture देख सकते हैं यह water pollution की picture यह आप आप देख सकते हैं कित्रा सारा कच्रा है इस जगा में, इस water body में So this is nothing but water pollution which is caused by these unwanted sources, unwanted materials in water So water pollute होता कैसे है आप water में कच्रा डालेंगे, तो water pollute हो जाएगा अगर human faces जाएगा, अगर मैं seaweed system ऐसा बनाओ कि वो किसी water body में जाके open होता हो, तो पानी मांगा contaminate हो जाएगा अगर सपोस, soil erosion की वज़े से, जो है, soil water में चला गया water contaminate हो जाएगा अगर मैं ये polythene water में डाल दू, water contaminate हो जाएगा अगर dead bodies water में चले जाएगा, तो उनकी वज़े से water contaminate, pollute हो जाएगा तो ये कुछ causes होते है, water pollution के जाएगा, आप यह इन pictures में भी देख सकते है कुछ लोग water bodies में जाकर ही, they take bath तो this will contaminate the water So water का जो cleanliness है, वो effect होगा और इसी को हम water pollution बोलते है तो rivers और streams में भी अगर हम flowing water में भी अगर हम कुछ ऐसे unwanted चीज डाल देते है जैसे कोई कच्रा हमने डाल दिया, तो इससे water pollution होगा जैसे कि मैंना को एक example दू, कुछ industries क्या करती है वो जो उनके area में water body होती है, कोई river होता है, उसी में अपना सारा कच्रा dump कर देते है तो ये सारी चीज़े water की quality को degrade करती है So अगर मैं example हो, industries का, वो जो हैं dump करते हैं अपने waste अगर मैं बात करूँ, कुछ लोग तो अपने घर का ही कच्रा जो है डाल देते है water body में dispose off कर देते है तो garbage disposal water bodies में नहीं होना चाहिए So this again garbage, sewage, yes of water bodies में जाएगा तो this will again contaminate it तो अगर मैं बात करूँ, आप समने सुना होगा river ganga के बारे में तो ये river ganga है, इसमें काफी लोग स्नान करने जाते हैं काफी लोग जो है थैली में कुछ सामान बंद के उसमें फेक देते हैं काफी लोग उसमें दिया तेरा देते हैं तो ये सारी चीजे उस water body को contaminate करें वो सारी चीजे river ganga को contaminate कर रही है और कुछ जगाओं में तो river dead हो गया था यानि कि river flow ही नहीं कर पा रहा था 1985 में government ने launch किया था और गंगा action plan इसके लाँच किया था कि जो गंगा का जो ये water का quality खराब होना जो है उसको उसकी levels को reduce कर सके बट वो भी काम में नहीं आया तो उसके बाद NMCG जो है launch हुआ 2016 में विच इस national mission for clean ganga तो गंगा को अब clean करना है पहले जो था वो था कि उसको आप pollution को water pollution को minimize कीजिए अब ऐसा हो चुका है कि river इतना गंदा हो चुका है इतना उसमें कचरा भच चुका है कि अब उसे clean करने की नौबत आ गई है तो अब NMCG launch हुआ है 2016 में So Kanpur city में तो river Ganga एक तुरी किसे blocked हो चुकी है वो dead हो चुकी है वहाँ पर तो water जो है stagnant हो चुका है flow ही नहीं कर पाला है क्योंकि बहुत जादा particulate matter, human extreta, faces, wastes, polythines, plastics यह सब ने उस river को block करती है So this is how water gets polluted Again, industries के बार में हम पढ़ चुके हैं Industries water pollution cause करती है अगर बहुत जादा chemicals की हम बात करें अगर मैंने soil में बहुत जादा chemicals डाले और वो chemicals जो है soil erosion की वज़े से water body में चले गए तो क्या होगा? Soil erosion की वज़े से water pollution हो जाएगा Again, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह industry से जो पानी आ रहा है This is black water, this is untreated water यह river body में आ रहा है तो यह इस river body को भी यह water क्या कर रहा है? Contaminate कर रहा है, again water pollution कर रहा है So untreated sewage and other bacteria which is present in the sewage अगर suppose मैं human faces को यहाँ पर डाल दूँ तो यह पानी जो है, यह contaminate हो जाएगा क्या यह water fit होगा for drinking? नहीं, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे bacteria होंगे जो disease causing होंगे यहने कि अगर इस water body का कोई water consume कर ले, कोई पानी पी ले तो क्या होगा उसे बहुत सारे diseases हो सकते है तो I hope आप वो समय में आगया कि water pollution होता कैसे है What are the sources? अब हम कैसा पानी पीते हैं? जो पानी fit for consumption हो, हम उसे क्या बोलते हैं? जो fit for human consumption हो, human drinking के लिए जो water fit होता है उसे हम बोलते है Portable Water और आप सबको पता है कि आप इसकोस नल से तो पानी पीते हैं अपने घरों में आपके घर में आरो सिस्टम्स लगे हैं जिनमें की एक proper purifier system होता है जो कि आपके water में से सारे suspended particles, impurities उन सबको germs को kill कर देता है तो क्या कभी आप पानी बीदे तो आपको उसमें कुछ impurities दिखाए देती हैं? नहीं, क्योंकि वो already filtered water होता है और उसके अलावा भी हम उसमें ऐसे chemicals add करते हैं जो germs को kill कर दे जो ऐसे germs हैं जो हमारे आइस के तुरू हमें नहीं देख रहे हैं उनको भी kill कर दे ताकि अगर हम contaminated water पियेंगे तो हमारी body medicines हो जाएंगे तो that is why we need to purify the water and for that we use the purifier or the filter and one example is candle type filter again, हम और क्या कर सकते हैं? filter करने के बाद भी हम water को boil करते हैं क्योंकि high temperature पे सारे germs किल हो जाते हैं so again, boiling is also a method to kill the germs and हम सब को पढ़ा है कि water में जो germs है उनको किल करने के लिए हम chlorination भी कर सकते हैं तो chlorination से भी क्या होता है? उसका भी chlorine का भी action germicidal होता है जर्म को वो किल कर देता है so you can also go for chlorination so you methods आपके water को purify कर देंगे and convert it into portable water so I hope this is clear to you अब water pollution को कैसे रोका जाए? क्या किया जाएगी water pollution minimize हो जाए? तो सबसे important चीज तो यही है कि हम सब को garbage disposal, sewage disposal proper करना चाहिए ताकि उसकी वज़े से water bodies contaminate ना हो उसके अलावा हम पढ़ चुके है class 7 science में wastewater treatment plants wastewater treatment plants में क्या होता है? जो भी wastewater आता है industries से, factories से उसको यहाँ पर हम क्या करते है? clean करते है through various stages और फिर उसे हम river body में dump करते हैं तो wastewater treatment plants जो industries हैं उनका जो wastewater है वो directly river bodies में dump नहीं होना चाहिए उसे wastewater treatment plant तक जाना चाहिए और वहाँ से treatment के बाद वो water को river bodies में या water bodies में discharge करना चाहिए सबसे important क्या है कि polluted water को directly हमें नहीं डालना है rivers और lakes में हमें कहां भेजना है? water treatment plants में और हमें हमारे water जो है उसका usage लिमिट करना चाहिए और उसमें waste garbage इस सबका dump करना हमें एकदम minimize कर देना चाहिए again water जो जिसकी मैं बात करूँ कि हमें water का जो contamination है water का जो pollution है उसे अपने level पर reduce करना चाहिए उसको करने का एक तरीका है कि हम water को reuse कर लें कैसे? suppose मैंने जिस पानी को use किया vegetables को wash करने के लिए अगर मैंने उसको gardening में use कर लिया क्या मैं use कर सकती हूँ? हाँ अगर मैं आप से बुचो क्या हम उसे drinking के लिए use कर सकता है? तो no but at least I can use it to water my plants तो इससे क्या हुआ? मैंने same water को reuse किया तो इस तरीके से जो है हम water जो है उसके usage को minimize कर सकते हैं उसके wastage को भी minimize कर सकते हैं और एक तरीके से वो हमारी water scarcity वाली problem को solve कर देगा तो I hope यह measures आपको clear है wastewater treatment plant कैसा दिखता है आप यहाँ देख सकते हैं और अगर हम सारा जो हमारा waste है उसको directly river bodies में dump करने से पहले उसे treat करें तो water pollution की problem maximum तक solve हो सकती है तो I hope आपको इस हमज़ में आ गया हो हमारी next video में हम इस chapter के NCRT solutions परेंगे Till then, thank you Hello everyone, welcome to Magnet Brains आज हम परेंगे about pollution of air and water इस chapter के NCRT solutions को तो इस video में सारे NCRT के questions जो है इस chapter से वो discussed है याने air pollution और water pollution पर बेस जो questions है उनका solution हमाज देखेंगे तो first question, what are the different ways in which water gets contaminated? तो तीन जगाएं हैं जहां से water जो है, contaminate हो सकता है एक तो जो इंडस्ट्री से waste release होता है वहां से फिर जो agriculture से जो हम food or crops grow करते तो जो waste होते हैं उनकी वज़े से भी water pollute हो सकता है तो यह जो दो ways है, यह सबसे जादा जो है, contaminate करते हैं उसके लावे जो तीसरा way है, that is sewage जो human faces वगेरा होता है जिसको हम collectively sewage बोलते हैं तो वो sewage water जो है, वो भी अगर water bodies में discharge कर दिया जाए तो water को pollute कर देता है तो I have a next question देखते है At an individual level, how can you help to reduce air pollution तो air pollution को आप कैसे reduce करेंगे सबसे पहले तो जब short distances हो, तो vehicles ना use करें और पैदल जाने की कोशिश करें अगेन अगर आप जा रहे हैं बहुत सारे लोग कि किसी common destination पे तो car pool system का use करें याने की सारे लोग एक ही car में बैठ कर जाएं यह जो दो methods हैं यह सबसे important है जो कि fuel का consumption है वो से minimize कर सकती है उसके अलावा आप और भी बहुत सारे eco-friendly methods यूज कर सकते हैं याने कि आप cleaner fuel यूज कर सकते हैं जैसे कि LPG and CNG liquefied petroleum gas जो है वो जो है जब हम उसको as a fuel यूज करते हैं तो जो उसके pipe products होते हैं वो इतने जादा हमारे लिए harmful नहीं होते हैं तो यहीं हमने बताया कि cleaner fuels आपको यूज करने हैं उसके अलावा जो घर में और factories में चिमनीज हैं उनसे जो dust और smoke और particles निकलते हैं उसको minimize अगर हम करें तो वो pollute नहीं करेगा air को so this will help in reduction of the air pollution level again अगर मैं बात करूँ garbage की बात अगर करें garbage जो है उसको हम proper तरीके से dispose करें तो उससे क्या होगा अगर हम उसे जो है water bodies में ना faking तो उससे water pollution जो है वो reduce हो सकता है so I hope यह कुछ methods आपको सबज में आ गए कि आप कैसे reduce कर सकते है pollution को और specifically अगर हम बात करें air pollution की तो air pollution जो है उसके लिए आपको fuel का usage करना है या फिर clean fuel का usage करना है और उसके अलावा आपको जो है air pollution जो है smoke और nitrogen dioxide carbon dioxide इन सब gases की वजह से होता है तो यह कब release होते है जब combustion होता है किसी भी fuel का या फिर अगर मैं बात करूँ अगर बहुत सारा कच्राय कठा हो गया और हम उसे burn कर देते हैं तो भी बहुत जादा smoke और ashes produce होती है तो वो smoke again air को pollute करती है तो इसलिए हमें सारे garbage को properly dump करना जाहिए ना कि उसे burn करना जाहिए तो आयोप यह points आपको clear है Clean transparent water is fit for drinking तो clear transparent water हमेशा सही होता है क्या drinking के लिए इस पर आपको comment करना है So can you comment on this? What is your comment? So is it true and if true why? Is it false if false why? So of course clear transparent water याने जो एक साफ सुत्रा दिखने वाला जो पानी है क्या वो हमेशा साफ हो ऐसा जरूरी है? नहीं जो हमारे घर के नलों में से पानी आता है हम वो drink नहीं करते हैं तो यहाँ difference इस चीज का है दोनों ही हमें clear दिखते हैं बट हम आक्वागाड वाला पानी इस लिए drink करते हैं युकि उसमें सारे germs किल किये जा चुके होते हैं उसमें कुछ microbes हो, कुछ germ causing bacterias हो, वो जो है हमें effect करेंगे तो इसलिए हम क्या करते हैं? हम हमेशा नहीं कह सकते कि जो साफ दिखने वाला पानी है वो fit for consumption है वो clean ही होगा तो अब अगर हमें उसे purify करना है तो हम क्या करें? हम उसे boil करेंगे तो सारे germs बहुत ही high temperature पे किल हो जाएंगे तो then we can use it You are a member of municipal body of your town Make a list of measures that would help to ensure the clean water to all its residents तो अब आप क्या करेंगे? सबसे पहले तो जो main source है water का जासे जो main water supply है वहाँ पर ही सबसे पहले तो water जो है वहाँ से हर जगा supply होगा तो it should be clean वहाँ पर ही cleanliness measures और जो है purify हो जाना चाहिए water कैसे purify करेंगे? By killing the germs आप उसमें chlorination कर सकते है Chlorine क्या करता है? Germs को जो है kill कर देता है So these are some measures which you can follow Again, the pipelines should be clean नहीं तो पता चले हमने तो water को purify करा दिया But pipelines गंदी है तो उसमें जाकर वह water फिर से गंदा हो गया So the area around the water pipes must also be clean So I hope this question is clear Explain the differences between pure air and polluted air To pure air क्या होती है हमें पता है composition of air 78% हमारा nitrogen होता है 21% oxygen होता है And 1% is a mixture of many gases Including carbon dioxide, argon, etc Toh ये पुरा pure air को constitute करता है अब अगर मैं बात करूँ, polluted air क्या है Polluted air में भी ये सारे components तो होंगे But air की composition थोड़ी different हो जाएगी क्यों? क्योंकि उसमें बहुत सारी poisonous gases Such as sulfur dioxide, nitrogen dioxide ये सब add हो जाएगी तो air का composition का हलका change हो जाना Dust particles आ जाएगे, smoke आ जाएगी तो ये सब जो air को contaminate करते हैं उसी को हम बोलते हैं polluted air ना के विल इसमें gases हैं बट इसमें कुछ particles भी है जुसको हम बोलते particulate matter तो ये question आपको समझ में आ गया है Explain circumstances leading to acid rain How does acid rain affect us? तो acid rain होती क्या है Rain तो हम सबको पता है What is rain? What is acid rain? अगर मैं बात करूँ जो human की activities से जो बहुत सारी poisonous gases atmosphere में रिलीज होती है जैसे की sulfur dioxide अगर हम बात करें SO2 carbon dioxide nitrogen dioxide तो ये gases क्या करती है ये water molecules के साथ combine करके acid बना लेती है Gas plus oxygen will combine with each other to form Gas plus water will combine with each other to form acid Now this acid What will it do? ये acid जो है बारिश के पानी के साथ mix हो गई तो अब ये acid जब precipitation होगा और जब ये आएगी rainfall के form में तो ये क्या करेगी ये damage cause करेगी और इसी rain को हम acid rain बोलते हैं क्यूंकि acids जो हमारा water है वो acidic हो गया तो water अगर acidic हो गया तो उसके क्या consequences है जो crops है उनके उपर अगर acid rain पड़ी तो क्या वो properly grow कर पाएंगे नहीं क्यूंकि soil acidic हो जाएगा और अगर मैं बात करो ताज महल के बारे में हमने पढ़ाई है कि ताज महल जो है marble का बना है बट वो marble जो है acids के effect की वज़े से damage होता जा रहा है So that is known as marble cancer यह भी हम पड़ चुक है तो यह जो हमारे monuments है उनको भी corrode कर रहा है यानि की खराब कर रहा है So these are the two consequences of acid rain Which of the following is not a greenhouse gas? तो हमें पता है carbon dioxide, sulphur dioxide or methane greenhouse gases है बट nitrogen जो है वो gas है वो inert है तो that is why वो greenhouse gas की तरह act नहीं करती है क्योंकि वो sun की harmful rays को trap नहीं कर पाती है So greenhouse effect क्या होता है हम सबको पता है कि जो बहुत ही cold climate वाले regions होते है उनमें plants को जो है एक green color के काच के घर में रखा जाता है ऐसा इसलिए करा जाता है क्योंकि green house जो है वो sun की rays को trap कर लेता है बट उसे वापस नहीं जाने देता याने आने देता और वापस नहीं जाने देता याने trap कर लेता है तो अगर sun की rays याने की sun की warmth trap हो गई तो plants को cold regions में भी जो है sunlight और warmth मिलेगी जिसकी वज़े से वो easily grow कर पाएंगे so this is the concept of green house अब अर्थ पे क्या होता है अर्थ का जो atmosphere है वो भी इसी तरीके से act करता है जो blanket of air है वो radiations जो आती है अंदर उन सारी radiations को वापस नहीं जाने देता है कुछ radiations को trap कर लेता है और इस trapping की वज़े से क्या होता है कि earth का जो temperature है वो बढ़ता जाएगा क्योंकि warmth बढ़ती जा रहे है तो यह जो gases है atmosphere में वो ही greenhouse gases कहलाती क्योंकि वो क्या करती है वो उन sun की radiations को trap कर लेती है for example CO2, CH4 etc. So I hope greenhouse effect is clear to you अब greenhouse effect का consequence होता है global warming क्योंकि temperature अगर बढ़ जाएगा तो उसकी वज़े से क्या होता है, ice melt होने लग जाएगी, flooding भी हो सकती है, floods भी आ सकते है तो यह जो average increase in temperature है इसी को हम बोलते है global warming, तो इसलिए हम कहते है कि greenhouse effect leads to global warming तो I hope यह greenhouse effect आपको clear है prepare a brief speech on global warming तो global warming होता क्या है global warming is the average increase in the temperature of earth तो यह जो average increase होता है यह क्यों होता है क्योंकि कुछ greenhouse gases होती है जो sun की radiation को trap कर लेती है जिस trapping की वज़े से क्या होता है average temperature यानि की warmth बढ़ जाती है और इसका consequence क्या हो सकता है global warming यानि कि अगर मैं बुरू कि earth के temperature में अगर किसी particular region में 0.5 degree celsius का भी temperature का difference हो जाए यानि temperature rise हो जाए तो वह वहां के organisms के लिए survive करने के लिए difficult हो सकता है तो that is why global warming जो है उसकी वज़े से क्या हो रहा है जो polar ice है जो poles पे ice है वो melt हो रही है और बहुत जादा अगर मैं बात करूँ global warming जादा होगी तो ice जादा melt होगी अगर ice जादा melt होगी तो उससे क्या होगा? reverse जो है वो over flood भी हो सकते है तो this is known as flooding So I hope यह आपको समझ में आ गया है कि what is global warming? It is the average increase in the temperature of earth So यह किस की वज़े से होता है? Greenhouse gases की वज़े से Describe the threat to the beauty of Taj Mahil तो हम तो पर चुके है कि Taj Mahil marble का बना है और उसको threat है acid rain से क्योंकि जो poisonous gases है वो water के साथ combine करके acids बना लेती है और जब precipitation होता है तो वो Taj Mahil के marble को जो है corrode कर देती याने खराब कर देती उसके साथ chemical reaction करके तो इसकी वज़े से जो है Taj Mahil का जो पूरा का पूरा white color है वो ब्लाकिश में turn होता जो ग्रे होता जा रहा है वो so this is the effect of this is the threat to Taj Mahil and other monuments also which is acid rain Why does the increased level of nutrients in water affect the survival of aquatic organisms तो अगर बहुत जादा nutrients होंगे तो बहुत जादा algae grow करेगी तो अगर water में suppose मैं बुलू soil erosion की वज़े से बहुत सारे nutrients water body में आ गए अब होगा क्या वहाँ बहुत जादा algae develop होगी और algae के development की वज़े से क्या होगा जब यह algae when they die तो कुछ ना कुछ होगा जो उसको clean up करेगा and जो cleansing agents होते हैं वो होते हैं decomposers तो decomposers decompose करेंगे algae को dead algae को और उस decomposition में वो सारा का सारा water में जो oxygen है उसको consume कर लेंगे तो अब जो बाकी के aquatic organisms है उनके लिए oxygen बचेगा ही नहीं जो dissolved oxygen है वो decomposers ही consume कर लेंगे तो dissolved oxygen अगर बचेगा ही नहीं तो aquatic animals survive कैसे करेंगे fish और other aquatic animals क्या करेंगे they will die So this is the effect of increased level of nutrients in any water body तो I hope यह questions आपको clear हो गए है हमारी next video में हम class 8 science का next chapter परेंगे तल तल द तो थे तुल आगी झाल झाल झाल